ओम शांति। सुनते हैं आज फर्स्ट फरवरी 79 के अव्यक्त बापदादा के मधुर महावाक्य। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है मनन शक्ति ही माया जीत बनने का साधन। आज की मुरली में बाबा ने सब पुरुषार्थी बच्चों की एक ही इच्छा है, वह इच्छा क्या है? फिर बाबा ने एक बाप के बच्चे दो प्रकार के फिर क्यों? तीसरा, आज बाबा ने जानी जाननहार माया सबसे पहले किस चीज पे वार करती है और उसके लिए कौन सा बाण लगाती है? फिर बाबा ने कहा बुद्धि की कमजोरी का कारण और निवारण क्या है? सुनते हैं 1 फरवरी 79 की मुरली, मनन शक्ति ही माया जीत बनने का साधन है। आज बाप दादा बच्चों के अनेक प्रकार के पुरुषार्थ की विधि को देखते हुए बच्चों के उमंग, उत्साह, मिलन की लगन, स्नेह का संकल्प, सदा सहयोगी बनने के कार्य में तत्पर रहना, सब संग तोड़ एक संग जोड़ने की मेहनत को देख बाप दादा हर्षित भी हो रहे थे और साथ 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 स्नेह के कारण तरस भी पड़ रहा था। तरस किस बात पे? हर एक अपने अपने यथाशक्ति लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तीव्र गति से लगे हुए हैं। सबकी एक ही इच्छा है, क्या? फास्ट जावें और फर्स्ट आवें। दिन रात इसी लगन में चल रहे हैं, लेकिन लक्ष्य एक है, लगन भी एक से है, समय भी एक का है, फिर भी कोई महावीर है और कोई बहुत मेहनत अनुभव करते हैं। कोई सहज योगी हैं तो कोई पुरुषार्थी योगी हैं, कोई सर्व प्राप्ति स्वरूप हैं तो कोई सर्व प्राप्ति करने में खूब लगे हुए हैं, कोई माया जीत है और कोई माया के विघ्नों से युद्ध करने में लगे हुए हैं। कोई के मन का आवाज जो पाना था पा लिया और कोई का आवाज है अभी पा रहे हैं। कोई सदा साथ का अनुभव करते, कोई सदा साथी बनाने के प्रयत्न में रहते। ऐसा देख बाप दादा को मेहनत करने वालों के ऊपर तरस पड़ता है। एक बाप के बच्चे दो प्रकार के क्यों?
और यह मेहनत भी कब तक? यह अलौकिक जन्म जिस जन्म को वरदान है, क्योंकि वरदाता द्वारा यह जन्म है, ऐसा वरदानी जन्म प्राप्त होते हुए भी यह जन्म भी मनाने की बजाय मेहनत में ही जाए तो ऐसा वरदानी जन्म फिर कब मिलेगा? इसलिए इस वरदानी जन्म का हर सेकंड और सर्व प्राप्ति करने का सुहावना सेकंड है। ऐसे समय को पाने की बजाय मेहनत में लगाना क्या अच्छा लगता है? हम्म? चाहते भी नहीं है फिर भी कर लेते हैं। क्यों? आज बापदादा ने विशेष कारण देखे। मूल कारण है जो चाहते नहीं हो लेकिन परवश हो जाते, किसके वश हो जाते, उसको भी अच्छी तरह से जानते हो। जानते हुए बचने का प्रयत्न करते हुए भी फिर चक्कर में आ जाते हो, क्योंकि माया भी जानी जानन हार रूप में आती है। वह भी जानती है कि इन ब्राह्मण आत्माओं का मुख्य आधार बुद्धि योग है। दिव्य बुद्धि द्वारा ही बाप से मिलन मना सकते, तो माया भी पहले पहले बुद्धि में वार करती है। पहला पहला वार बुद्धि पे माया का। <laughs> बाबा ने कहा माया भी <laughs> जानी जाननहार है ना, तो पहला पहला वार बुद्धि पर करती है। वह भी जानती है इन ब्राह्मण आत्माओं का मुख्य आधार बुद्धि योग है, दिव्य बुद्धि द्वारा ही बाप से मिलन मना सकते हैं। माया भी पहले पहले बुद्धि में वार करती, कमजोर बना देती है। किस द्वारा? माया का विशेष बाण। अब सुनिए कौन सा बाण छोड़ती। माया का विशेष बाण व्यर्थ संकल्पों के रूप में होता है। किस द्वारा? हम्म, बाबा ने कहा इस बाण द्वारा दिव्य बुद्धि को कमजोर बना दे। थोड़ी देर भी व्यर्थ संकल्प चले, दिव्य बुद्धि कमजोर, बस हो गए फिर तो परवश, सरेंडर। माया का भी पूरा टेक्निक है। और कमजोर बनने के कारण परवश हो जाते। कमजोर व्यक्ति जो चाहे वह नहीं कर पाता। हाँ, इसलिए चाहते हो लेकिन कर नहीं पाते हो। इस कारण का निवारण सर्वशक्तिवान बाप द्वारा जो प्राप्त हुआ है उस शक्ति को कार्य में नहीं लगाते। वह विशेष शक्ति है कौन सी? निवारण भी बाबा साथ साथ बता रहा है। वह विशेष शक्ति है मनन शक्ति। मनन शक्ति को यूज करना नहीं आता। मनन शक्ति ही दिव्य बुद्धि की खुराक है। खुराक को न खाने से कमजोर बन जाते और कमजोर होने कारण परवश हो जाते हैं।
मनन शक्ति का विस्तार बहुत बड़ा है, लेकिन विधि नहीं आती। जब से ब्राह्मण जन्म हुआ तब से अभी तक डायरेक्ट बाप द्वारा जीवन के कितने टाइटल सुने हैं। अगर वर्णन करो तो पूरी लंबी माला बन जाए। भक्ति मार्ग में भी सुमरण करने के अभ्यासी हैं, एक एक मणके पर सुमरण करते हैं। भक्ति में सुमरण शक्ति है और ज्ञान में स्मृति की शक्ति है। जब भक्त आत्माएं अपनी शक्ति को नहीं भूलती, अल्पकाल की विधि से अल्पकाल की सिद्धि को पाती रहती हैं, तो आप ज्ञानी तो आत्माएं स्मृति की शक्ति की विधि को क्यों भूल जाते हो? अगर रोज अमृत वेले, अब बड़े ध्यान से सुनो, मनन शक्ति को बढ़ाने का बाबा आगे तरीका भी बता रहे। अगर रोज अमृत वेले अपने एक टाइटल को भी स्मृति में लाओ और मनन करते रहो तो मनन शक्ति से सदा बुद्धि शक्तिशाली रहेगी। शक्तिशाली बुद्धि के ऊपर माया का वार नहीं हो सकता, अर्थात परवश नहीं हो सकती। तो मूल कारण है बुद्धि की कमजोरी और कमजोरी का कारण है मनन शक्ति। जैसे आजकल की विशेष आत्माएं अर्थात पढ़े लिखे लोग, जैसा कार्य होगा, जैसा स्थान होगा, वैसे अपने चेंज करते हैं, ड्रेस चेंज करते हैं। आपके जड़ चित्रों का भी हर समय ड्रेस चेंज करते हैं। भविष्य देवताई रूप में भी हर कार्य की ड्रेस अलग-अलग होगी। यह संस्कार भविष्य का वर्तमान के आधार पर है। इस समय का फैशन व रीति रस्म सतयुग में तो चलेगी, लेकिन आपके जड़ चित्रों में भी रस्म चली आ रही है। तो संगम युग की रीति रस्म कौन सी? जैसा कार्य करते हो वैसे टाइटल प्रमाण अपना स्वरूप याद रखो। सबसे ज्यादा फैशनेबल संगम युगी ब्राह्मण हैं। जैसा समय वैसा स्वरूप, यह स्वरूप भी आपकी ड्रेस है। जैसी स्मृति वैसी वृत्ति, वैसी दृष्टि और वैसी स्थिति, अर्थात स्वरूप। जैसे आजकल का फैशन है ना, जैसा श्रृंगार, वस्त्र भी वैसे, तिलक भी वैसे लगावेंगे, तो आंखों का श्रृंगार भी वैसा करेंगे। तो सबसे फैशनेबल आप ब्राह्मण हो।
ऐसी स्मृति, वृत्ति और दृष्टि बनाओ। स्मृति है तिलक और दृष्टि है आंखों का श्रृंगार और वृत्ति है मेकअप करना। वृत्ति में जैसा परिवर्तन चाहो वैसे कर सकते हैं। तो सदैव रूहानी सजी सजाई मूर्त हो विश्व को परिवर्तन करने वाले की मनन शक्ति अर्थात अपने अनेक टाइटल अर्थात स्वरूप स्मृति में रखो, अनेक गुणों के श्रृंगार को स्मृति में रखो, अनेक प्रकार की खुशी की पॉइंट्स स्मृति में रखो, रूहानी नशे की पॉइंट स्मृति में रखो, रचता बाप के परिचय की पॉइंट्स बुद्धि में रखो, रचना के विस्तार की पॉइंट्स स्मृति में रखो। बाबा पूरा आज सुप्रीम टीचर बन के मनन शक्ति बढ़ाने के तरीके बता रहे हैं। <laughs> कितना अच्छा लग रहा है। याद द्वारा अनेक प्रकार के अनुभव प्राप्तियों की पॉइंट्स को स्मृति में रखो। तो मनन शक्ति का साधन कितना बड़ा है। परवश की बजाय मायाजीत बनने का वशीकरण मंत्र सदा साथ रहेगा और माया सदा के लिए नमस्कार करेंगे। संगम युग का पहला भक्त आपकी माया बनेगी। वाह, मास्टर भगवान बनो तो भक्त भी बने ना। अगर खुद ही भक्त होंगे तो वह किस किसका भक्त बने? तो भक्त बनेंगे वह मास्टर भगवान बनेंगे। इसका सहज साधन सुनाया, मनन शक्ति को बढ़ाओ। समझा जी बाबा, अच्छी तरह समझा। अच्छा, सदा शक्तिशाली स्वरूप में स्थित रहे, माया दुश्मन को भी अपना भक्त बनाने वाले, सदा सजे सजाए स्वरूप में स्थित रहने वाले, वशीकरण मंत्र द्वारा माया को वश करने वाले, सदा स्मृति द्वारा समर्थ रहने वाले सर्वशक्तिवान आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो ये थी आज की मुरली। और बाबा ने कितना सुंदर आज बताया कि बच्चों को हाँ हर वक्त मनन शक्ति, फिर माया वार नहीं करेगी। व्यर्थ संकल्प आए, समझ लो माया ने वाण छोड़ दिया है बुद्धि को कमजोर करने का। इसलिए खूब मनन शक्ति बढ़ाओ। बहुत अच्छे बाबा ने तरीके बताए, कभी टाइटल, कभी बाबा के दिव्य गुण, कभी संबंध, कभी किस ढंग से, हर वक्त बुद्धि में रखो। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।